कि इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं अगर आपका पैरलल स्पेस आपसे 64-bit सपोर्ड मांग रहा है तो उसे आप कैसे इस्टोन कर सकते हैं और यहां पर 64-bit आपका अगर नहीं होता है तो यहां पर अपका जो क्लोन अप्लिकेशन का वह बलैक हो जाता है स्क्रीन यह फिर क्राइस हो जाती है बार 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 तो कंफिटेबल जो होता है तो आपके अगर फोन में ऐसा आ रहा है तो आप अपने पैरल स्पेस को पहले इंस्टोल कर लीजेगा 64-bit को आप इंस्टोल पर जैसे किसी भी अप्लिकेशन को आप खोलते हैं तो यहां से आप इंस्टोल करते हैं और यहां पर प्लेस्टोल में जाते हैं तो इस अप्लिकेशन को यहां से आप इंस्टोल कर लीजेगा प्लेस्टोल में जाकर तो फिर जो आपकी प्रोब्लम जो होगी वह सोल्फ हो जाएगी प्लेस्टोल में चलते हैं यहां जैसे आप इसको इंस्टो करेंगे याप एक दो मिनिट लगेगी इस्टोल करने में और 560 KB का यह रहता है एक अबिका भी नहीं है इंस्टोल होने के बाद एक यह दो एंबिका हो जाता है बस इससे उपर करने होगा और आपका जो है फिर इसके सपोर्ट के साथ जो है आपका पैरल स्पेस वर्क करने लग जाता है तो यह प्रसेट रहता इसका अब मैं आपको वट्सप खोल कर दिखा द इता हूं कि यहां पर इपưngरपर दालता हूं मैं और उसे जो है होल्ड कर देता हूं तो क्रेंट कर देते आपर पर सारी permissions को और यह खुल जाएगा तो यह process रहता इसका अगर यहां पर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक कर दिजेगा और चैनल को सब्सक्राइब भी कर दिजेगा